एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको 14.6 का जो न्यू अपडेट आया है उसमें एक प्रॉब्लम आप सभी को देखने को मिल सकती है। जैसे कि वो प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे आप हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। यहाँ पे लिखा गया है profile can not be updated at the moment, यानी कि यहाँ पे ये जो मैसेज शो कर रहा है वो कहाँ पे शो कर रहा है, चलिए हम आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद इस लाभार्थी के नाम के ऊपर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस, यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन आता है, यहाँ पे आप लोग वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अगर इसका वेरिफिकेशन करते हैं और वहाँ पे आधार इनवैलिड दिखाता है या data can not be match दिखाता है तो उसका आधार यहाँ पे वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस में चला जाएगा। इस प्रकार का यहाँ पे एक न्यू प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिल सकती है। और जैसे कि इसके बाद अगर आप यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में कुछ भी चेंज करने चाहें तो आप यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे मैसेज दिखा रहा है profile can not be updated at the moment, यानी कि इस टाइम आप लोग इस लाभार्थी के प्रोफाइल अपडेट में जाके कुछ भी सही कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो आधार वेरिफिकेशन है वो प्रोग्रेस में चला गया है। अगर यहाँ पे मान लीजिए कि किसी लाभार्थी का आधार वेरिफिकेशन करना हो, जैसे कि यहाँ पे वेरीफाई आधार वाले में आ जाते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं दो बच्चे हैं, जैसे कि आरोही कुमारी और राजा कुमार। तो हमने इस पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे data enter does not match with the Aadhaar details, यानी इस प्रकार से आधार में कोई भी डाटा मिसमैच होगा तो आपका यहाँ पे जो प्रोफाइल अपडेट है वो वहाँ पे प्रोग्रेस में चला जाएगा और वहाँ पे आप कुछ समय बाद ही आप उसको प्रोफाइल अपडेट कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इसको बैक करने के बाद यहाँ पे एरर का मैसेज शो कर दिया है और यहाँ पे बता रहा है अपडेट आधार डिटेल्स आफ्टर बारह आवर्स, यानी कि आप इसको बारह घंटों के बाद यहाँ पे इसके प्रोफाइल अपडेट में जाके इसको फिर से अपडेट कर सकते हैं। दूसरे बच्चे हैं उसका यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अगर आपके आधार में सभी डिटेल्स सही होगा तो आप यहाँ पे इजीली वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए हम इसको वेरीफाई करके दिखा देते हैं। जैसे ही आप वेरीफाई वाले पर क्लिक करेंगे, अगर आधार का जो डिटेल्स है वो सही सही आपने फिल किया होगा तो आपका यहाँ पे आधार वेरीफाई होके आ जाएगा। और यहाँ पे हम इसको बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो आधार वेरिफिकेशन है वो सक्सेस होके आ गया है। और जैसे कि यहाँ पे आप लोगों का आधार वेरिफिकेशन में एरर दिखा रहा है, यानी कि कभी-कभी क्या होता है कि उस लाभार्थी का यानी जिस बच्चे के माता या पिता का आधार नंबर डाल रहे हैं वहाँ पे आधार नंबर भी सही है, नाम भी सही है और डेट ऑफ बर्थ भी सही है, उसके बावजूद भी वहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाता है Data enter does not match with the Aadhaar details. तो इस प्रकार की प्रॉब्लम आप लोगों के साथ हो रही है। तो अगर आप उसके माता के नाम से वेरीफाई कर रहे हैं और और वेरीफाई नहीं हो रहा है तो आप उसके फादर के आधार कार्ड डिटेल्स को डाल के वहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। और जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ पे बारह आवर्स के बाद ही उस बच्चे के प्रोफाइल अपडेट में जाके आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करके दिखा देते हैं। अभी हमने जिसका आधार वेरिफिकेशन किया जो इन प्रोग्रेस में चला गया था, तो देखिए यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इन प्रोग्रेस के मैसेज दे देगा, यानी कि आप इसके प्रोफाइल अपडेट में जाके अगर कुछ भी चेंज करेंगे तो ये चेंज नहीं होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ चुका है। तो इसके आपको क्या करना है, चार घंटा पाँच घंटा या मैक्सिमम आपको बारह आवर्स के बाद ही यहाँ पे आप उसका प्रोफाइल अपडेट कर पाएंगे। तो आप लोग वेट कीजिए और यहाँ पे बारह आवर्स के बाद फिर से यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो आप उसके माता के आधार से वेरीफाई नहीं हो रहा है तो आप उसके पिता के आधार नंबर डाल के आप लोग वेरीफाई कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को आज के इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।